हेलो एवरीवन, मैं हूं doctor Atul Mahajan and I am a consultant orthopaedics and sports surgeon. दोस्तों आज का टॉपिक है ganglion cyst. Ganglion cyst क्या होता है? देखिए, रिस्ट के आसपास कभी कभी हमारे ऊपरी भाग पे या नीचे वाले अंदरूनी पार्ट पे कभी कभी छोटी छोटी गांठें हो जाती हैं या रसोली हो जाती है। इस गांठ को हम लोग मेडिकल टर्म्स में ganglion cyst कहते हैं। तो किन लोगों में ये ganglion cyst ज्यादा कॉमनली देखा जाता है, क्या सिम्टम्स होते हैं, क्या रिस्क फैक्टर्स हैं और क्या ट्रीटमेंट ऑप्शंस अवेलेबल होती है, आज उसी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। जिन लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, रिस्ट के पास मोस्ट कॉमनली अस्सी परसेंट केसेस में तो ये रिस्ट के ऊपरी भाग पे होती है, ठीक है, और बीस परसेंट केसेस में ये रिस्ट के अंदरूनी पार्ट पे यानी कि वोलार रीजन इस पे हो सकती है। अगर ये ऊपरी भाग पर हो रही है तो इसे कहते हैं डोर्सल ganglion cyst, और अगर ये अंदरूनी पार्ट पे होती है इसे हम लोग कहते हैं वोलार ganglion cyst. होता क्या है ये ganglion cyst? देखिए, ganglion cyst बेसिकली एक तरह का फ्लूइड फिल्ड कैविटी है। तो आपके जॉइंट की लाइनिंग पे या कभी कभी टेंडन की लाइनिंग के अलोंग छोटी छोटी गांठें हो जाती हैं। इस गांठ के अंदर भरा होता है, जब आप इसे हाथ लगाएंगे तो आपको ये सॉफ्ट जेली जैसा फील होगा। और इसके अंदर होता क्या है? इसके अंदर होता है जेली जैसा आपका जॉइंट का फ्लूइड, जिसको हम लोग मेडिकल टर्म्स में साइनोवियल फ्लूइड कहते हैं। किन लोगों में ये कॉमनली देखा जाता है? देखिए, ये किसी को भी हो सकता है। मोस्ट कॉमनली इसका जो एज ग्रुप होता है, एज ब्रैकेट होता है, ये बीस से चालीस पैंतालीस साल की उम्र में सबसे ज्यादा पाया जाता है। लेडीज में ज्यादा कॉमन है जेंट्स के कंपैरिजन में। आ, किन लोगों में ज्यादा हो सकता है? जिन लोगों का हाथों का रोल बहुत ज्यादा है, हाथों का कोई मैनुअल वर्क ज्यादा करते हैं, हाउस वाइफ्स के अंदर, मैकेनिक्स के अंदर, कारपेंटर्स के अंदर ज्यादा कॉमनली देखा जाता है। बट ये कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। बेसिकली कोई भी इंसान को ये ganglion cyst या रिस्ट के आसपास ये छोटी छोटी गांठें हो सकती हैं। आ, क्या सिम्टम्स होते हैं? देखिए, मोस्ट ऑफन then not ये सिम्टमलेस होता है। इसके अंदर कोई पेन नहीं होती, इसके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं होती, सिर्फ एक छोटी सी गांठ जब शुरू होती है, कभी कभी एक छोटे से मटर के दाने से भी शुरू हो सकती है और बढ़ते बढ़ते कभी कभी ये दो ढाई तीन सेंटीमीटर तक भी बढ़ जाती है। प्रॉब्लम होती है मेनली कॉस्मेटिक डिफॉर्मिटी की, तो पेशेंट को ये देखने में अच्छी नहीं लगती और इसी कारण की वजह से काफ़ी पेशेंट्स हमारे पास हमारे ओपीडीज में आते हैं कि ये प्रॉब्लम क्यों हो रही है। कुछ लोगों को इस बात का डर हो जाता है कि कहीं ये कोई कैंसर तो नहीं है। तो सबसे पहले तो मैं ये चीज़ क्लियर कर दूं कि ये कैंसर नहीं होता, ये नॉन ट्यूमरस है, ये कोई कैंसर नहीं है। इस प्रॉब्लम के क्या सिम्टम्स होते हैं? देखिए, मोस्टली तो ये सिम्टोमेटिक होता है, लेकिन कभी कभी अगर ये आसपास की नर्व को दबा देता है, स्पेशली वो ganglion cyst जो वोलर साइड पे हो रहे हैं यानी कि अंदरूनी भाग पे हो रहे हैं, यहाँ पे आपकी काफी इंपॉर्टेंट नर्व्स होती हैं, तो अगर इस नर्व को ये दबाने लग जाएगा तो पेशेंट को उस जगह पे पेन भी हो सकता है और वो पेन कभी कभी उंगली तक भी जा सकता है। अगर ये काफ़ी मोटा हो जाता है, काफ़ी बड़े साइज का हो जाता है, तो पेशेंट्स को यूजुअली रिस्ट मूवमेंट्स में भी दिक्कत हो सकती है। आप सिर्फ रिस्ट में ही हो ऐसा भी ज़रूरी नहीं है, कुछ लोगों के अंदर तो ये एंकल और फीट में, यानी कि आपके टखने के आसपास या पैरों की उंगलियों के आसपास भी ये देखा जा सकता है। कुछ लोगों को जिनको ऑस्टियोआर्थराइटिस की दिक्कत है या रूमेटॉइड आर्थराइटिस की प्रॉब्लम है, यानी कि गठिया बाय, उन लोगों के अंदर भी ये कॉमनली देखा जाता है। इस तरह की प्रॉब्लम को डायग्नोस करने के लिए कि क्या किसी इन्वेस्टिगेशंस की ज़रूरत होती है? देखिए, मोस्ट ऑफन then not ये डायग्नोसिस क्लिनिकल है। जब भी आप अपने डॉक्टर के पास जाएंगे तो हमें इसको क्लिनिकली एग्जामिन करके काफ़ी हद तक आइडिया लग जाता है कि ये ganglion cyst है या नहीं। रिस्ट के आसपास कोई भी सूजन आ रही है, ज़रूरी नहीं कि वो सारी प्रॉब्लम्स ganglion cyst ही हो, इसलिए अपने डॉक्टर के पास जाना ज़रूरी है ताकि वो इसकी करेक्ट डायग्नोसिस बना सके। कुछ केसेस में, स्पेशली उन केसेस में जिन पेशेंट्स को नसों की दिक्कत हो रही होती है और अगर पेशेंट्स यूजुअली इंप्रूव नहीं कर रहे होते, तो कभी कभी जब आप इस हाथ का रिस्ट का एम आर आई हम लोग कराते हैं तो उसके अंदर ओकल्ट ganglion cyst आता है, जिसका मतलब होता है कि वो ganglion cyst आपके स्किन के ऊपर नहीं दिख रहा, वो अंदर ही अंदर बड़ा हो रहा है और उसने आपकी आ, अंदर की नसों को दबा दी। ट्रीटमेंट ऑप्शंस अवेलेबल हैं। देखिए, अगर तो ये साइज बहुत छोटा है और कहीं ना कहीं अभी रिसेंटली ही शुरू हुआ है, तो सबसे ज़रूरी सलाह जो हम पेशेंट्स को देते हैं वो हम कहते हैं वेट एंड वॉच करने के लिए या ऑब्जर्व करने के लिए। सो एज अ डॉक्टर हम लोग काफ़ी बार इसमें सिर्फ सुपरविजन करते हैं इनिशियल स्टेजेस में कि क्या ये अपने आप से बैठ जाता है या नहीं बैठ रहा है। इन केसेस इसका साइज बड़ा होने लगता है या आपको सिम्टम्स आने लगेंगे तो इसमें कुछ इंटरवेंशंस की जाती हैं। अगर इसका साइज बड़ा हो रहा है तो काफ़ी बार हम लोग इसमें एस्पिरेशन करते हैं। एस्पिरेशन का मतलब होता है आप इसके अंदर नीडल डाल के इसके अंदर के फ्लूइड को आप एस्पिरेट कर लेते हैं ताकि जो कैविटी अंदर से फूली पड़ी है वो कैविटी पिचक जाए। प्रॉब्लम इस एस्पिरेशन के साथ ये होती है कि ये रिकर कर सकता है, यानी कि ये दोबारा हो सकता है। तीस से चालीस परसेंट केसेस में रिकरेंस देखी जा सकती है। आ, अगर किसी को आ, ये रिकरेंस हो रही है या पेशेंट्स कहते हैं कि डॉक्टर साहब ऐसा कुछ कीजिए जो श्योर शॉट हो, तो उसमें हम लोग इस प्रॉब्लम के लिए सर्जरी भी कर सकते हैं। मिनी ओपन, ओपन या एंडोस्कोपिक सर्जरी के द्वारा इस ganglion cyst को, इसका जो पूरा का पूरा कैविटी है उसको एन मास से पूरा का पूरा कैविटी और उसकी जो लाइनिंग है उसको निकाल दिया जाता है। देखिए, जो लाइनिंग होती है, जो कैविटी के आसपास का जो लाइनिंग है, जब तक आप उसको नहीं निकालेंगे इसके रिकरेंस के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो इसीलिए सर्जिकल एक बहुत ही माइनर प्रोसीजर होता है जिसके अंदर इस पूरी की पूरी कैविटी को निकाल दिया जाता है और उसके लाइनिंग को रिमूव कर देते हैं, और उसके बाद रिकरेंस हो सकती है लेकिन उसके जो चांसेस हैं काफ़ी कम हो जाते हैं। तो दोस्तों, आज जो हमने ये बात करी, आज हमने ganglion cyst के बारे में बात करी, रिस्ट के ऊपर आने वाली एक छोटी सी गांठ जिससे काफ़ी लोग काफ़ी बार टेंशन में आ जाते हैं, उसके बारे में बात करी। I hope कि ये वीडियो से आपकी जो भी मिसकंसेप्शंस थी, जो क्वेश्चंस थे, क्वेरीज थी, वो क्लियर हुए हों। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा, give it a thumbs up, share कीजिएगा and do subscribe to our YouTube channel so that हम लोग इसी तरह से आपके लिए अच्छे अच्छे इंपॉर्टेंट वीडियोस क्रिएट करते रहें। Thank you very much.